दोस्तों, दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर जैसे शहरों में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का बिजनेस बहुत कॉमन है। लेकिन दोस्तों, अगर मैं बात करूं टाइप्स ऑफ software companies की, तो बेसिकली software companies को दो पार्ट्स में ब्रॉडली क्लासीफाई किया जा सकता है। एक है service based company और एक है product based company. इन दोनों तरह की software companies में क्या डिफरेंस होता है, दोनों के क्या क्या प्रोज एंड Cons होते हैं, यही इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप लोग अपनी software company चला रहे हैं या फिर स्टार्ट करने वाले हैं तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों, जो सबसे कॉमन और सबसे ट्रेडिशनल तरीका है किसी भी software company को स्टार्ट करने का और उसे रन करने का, वो है service based company, जिसमें कि आप बिजनेस डेवलपमेंट करते हैं, clients ढूंढते हैं, clients को पकड़ते हैं, उनसे कुछ एडवांस लेते हैं, वो आपको कोई प्रोजेक्ट देता है, जैसे कोई वेबसाइट या मोबाइल ऐप दी उसने बनाने के लिए, आपने वो डेवलप करी फ्रॉम scratch, उसे डिलीवर करी, उसे पैसे लिए, काम खत्म। दूसरा तरीका है दोस्तों product based company का, जिसमें कंपनी एक प्रोडक्ट डेवलप करती है और कई सारे clients को ढूंढती है और उन सारे clients को उसमें सब्सक्रिप्शन देती है और उनसे एक सब्सक्रिप्शन की फीस चार्ज करती है यूजर के बेसिस पे या फिर depending on their business model. अगर मैं बात करूं service based companies के एग्जांपल्स की, तो दोस्तों आप जाके गूगल पे सर्च कर सकते हैं website designing company in Delhi, mobile app development company in Delhi. ये सारी कंपनीज जो हैं service based companies ही हैं जो कि अपने clients को वेबसाइट, मोबाइल ऐप्स और इस तरह की टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस देने की सर्विस ही प्रोवाइड करती हैं। इन कंपनीज का खुद का कोई प्रोडक्ट नहीं होता मोस्टली। इसके अलावा product based companies की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो बहुत सारी product based companies भी छोटी मोटी इस तरह की आपको मिल जाएंगी, जैसे कि स्कूल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर जिन्होंने बना रखा है, होटल मैनेजमेंट, हॉस्पिटल मैनेजमेंट, इस तरह के सॉफ्टवेयर्स बना बना के उन्होंने कई हॉस्पिटल्स के साथ, कई स्कूल के साथ टाई अप कर रखा है, जिनको monthly fees based on the users वो चार्ज करते हैं और इस तरह से सिर्फ एक प्रोडक्ट के बेसिस पे वो कई सारे clients को केटर कर रहे हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं दोनों ही तरह की कंपनीज के प्रोज एंड Cons क्या हैं। service based company का जो सबसे बड़ा फायदा है दोस्तों वो ये है कि डे वन से आप उसमें पैसा कमाना शुरू कर सकते हैं। आपको बस अपना पहला client पकड़ना है, उससे कहना है कि हम ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उससे एडवांस लेना है। अब काम आप खुद कर रहे हैं या फिर किसी टीम को सेटअप करके उससे करवा रहे हैं, वो खैर आप पे डिपेंड करता है। दूसरा सबसे बड़ा फायदा यह है कि दोस्तों आपको शुरुआत में कोई बहुत बड़ा innovative सा क्रिएटिव प्रोडक्ट लॉन्च करके मार्केट में टेस्ट नहीं करना। आपको बस जाके, जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि ये एक ट्रेडिशनल तरीका है, सिर्फ clients ढूंढने हैं, clients मिलते रहेंगे, पैसे आप लेते रहेंगे, काम करके देते रहेंगे, बात खत्म। सिंपल business model है बहुत ज़्यादा। अब अगर मैं बात करूं इस कंपनी को चलाने के चैलेंजेस क्या हैं, इसके Cons क्या हैं, तो सबसे बड़ा चैलेंज है दोस्तों cut throat competition. High competition होने की वजह से दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि मार्केट बहुत ज़्यादा सैचुरेट हो चुका है, क्योंकि काफ़ी सारी एजेंसीज हैं जो ये काम कर रही हैं ऑलरेडी। अगर वेबसाइट और मोबाइल ऐप डेवलपमेंट जैसी बेसिक सर्विसेज की मैं बात करूं तो ये तो बहुत ही ज़्यादा कंपनीज हैं जो कि दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव, गाजियाबाद, बैंगलोर, मुंबई जैसे जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं वहाँ ये बिजनेस कर रही हैं। और इतने ज़्यादा कंपटीशन की वजह से जो टिकट प्राइस है, मतलब जो कि एक सर्विस, एक नॉर्मल मोबाइल ऐप या वेबसाइट बनाने का जो प्राइस होता है, जो कॉस्ट होता है, वो बहुत ही कम हो चुका है।
दूसरा कौन ये है दोस्तों कि इसमें आपको मैन पावर के अंदर एक हाई इन्वेस्टमेंट करना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि ये एक service based business है। इसमें अगर आप client को सर्विस नहीं दे पाए तो आप एक बिजनेस कर ही नहीं सकते, ये मैं एक्सपीरियंस के साथ आपको बता रहा हूँ। और सर्विस देने के लिए आपको चाहिए एक टीम, क्योंकि आप ऑल द टाइम चौबीस घंटे एक सारे के सारे clients के साथ तो फ़ोन पर और हर जगह जो है बिजी नहीं रह सकते ना, तो इसलिए आपको एक एक एफिशिएंट टीम तो चाहिए ही चाहिए। और इस तरह की टीम दोस्तों बनाना आपको भी पता है कोई बहुत सस्ता काम तो है नहीं, आपको एक टीम सेटअप तो करनी ही पड़ेगी। भले ही चलो ठीक है आप ऑफिस में काम मत करवाओ, वर्क फ्रॉम होम करवा लो उनसे, ऑफिस का खर्चा बच जाएगा, लेकिन आपको टीम तो चाहिए ही चाहिए जो कि आपके कस्टमर्स का, आपके clients का जो है ख्याल रख पाए, नए clients एक्वायर कर पाए और जो एग्जिस्टिंग clients हैं उन्हें एफिशिएंटली सर्व कर पाए। product based companies के फायदों की अगर दोस्तों मैं बात करूं तो उसका सबसे बड़ा फायदा है Automation. मतलब उसमें आपको एक पूरी manpower नहीं चाहिए, ज़्यादा मैक्सिमम जो काम है वो आपका सॉफ्टवेयर ही कर लेगा। आपको करना क्या है, एक बार मेहनत करके एक बस एक product तैयार करना है, एक सॉफ्टवेयर तैयार करना है और फिर बस clients ढूंढने हैं। service based company में क्या होता है, एक client ढूंढना अलग एक फाइट होती है और फिर उस client को सेटिस्फाई करना एक पूरी अलग फाइट होती है। लेकिन इसके अंदर बस आपको एक बार एक client ढूंढना है, वो client आपका अगर परमानेंट बन गया, आपके सॉफ्टवेयर से वो सेटिस्फाइड है, आपका बनाया हुआ सॉफ्टवेयर उसकी फर्म में, उसके बिजनेस में या फिर उसकी डेली लाइफ में कोई वैल्यू ऐड कर रहा है, तो बस आपको उससे मंथली सब्सक्रिप्शन या वीकली सब्सक्रिप्शन जो भी आपका मॉडल है, बस वो पेमेंट लेनी है, बाकी सारा काम आपका सॉफ्टवेयर संभालेगा। ऑब्वियसली सपोर्ट तो आपको देना ही पड़ेगा, लेकिन जो मैक्सिमम काम है वो आपका सॉफ्टवेयर खुद ही संभाल रहा होगा। तो ऐसे टाइम में बस आपको काम करना है नए clients को एक्वायर करने में और अपने सॉफ्टवेयर में जो थोड़े बहुत ग्लिचेस या बग्स आते हैं उन्हें फिक्स करने में। उसके अलावा जो एक मंथली रेवेन्यू, एक Recurring revenue है, वो आपका ऑलरेडी बिल्डअप हो चुका होगा और आपको हर महीने रोज़ नए नए clients ढूंढने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। दूसरा सबसे बड़ा फायदा है दोस्तों Recurring revenue. जैसा कि मैंने पहले पॉइंट में बताया कि इसमें आपको बस एक बार clients ढूंढने हैं, उनको मंथली सब्सक्रिप्शन या वीकली सब्सक्रिप्शन जो भी आपका मॉडल है वो सेल करना है। उसके बाद आपके पास हर हफ्ते या हर महीने जो है एक फिक्स अमाउंट उस client से आता ही रहेगा। फॉर एग्जांपल आपने अगर सौ रुपये एक client से चार्ज करने शुरू करें और कल को आपको सौ सौ client मिल जाते हैं तो आपके टेन थाउजेंड रुपीज़ हर महीने के फिक्स हो गए जो कहीं नहीं जाने वाले। यही रीज़न है दोस्तों जो टेलीकॉम कंपनीज होती हैं, एयरटेल, वोडाफोन वगैरह, वो अपने पोस्टपेड कस्टमर्स को ज़्यादा प्रायोरिटी देती हैं as compare to their prepaid customers, क्योंकि जो पोस्टपेड कस्टमर्स हैं वो उनको हर महीने एक फिक्स अमाउंट दे रहे हैं, वो उन कंपनीज का एक Recurring revenue हर महीने जनरेट करने में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं जो कि प्रीपेड कस्टमर्स कर ही नहीं सकते। Cons की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो इसमें सबसे बड़ा जो नुकसान है वो है ब्रांड बिल्डिंग। सबसे पहले आपको एक सॉफ्टवेयर डेवलप करना पड़ेगा और उसको फिर मार्केट में उतारना पड़ेगा। शुरुआत में कई सारे कस्टमर्स को फ्री में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा ताकि लोग उसे यूज़ करें। उसके बाद clients के फीडबैक्स को देखना पड़ेगा, उन्हें बैठ के टैली करना पड़ेगा कि कौन सा client आपके सॉफ्टवेयर में क्या फीडबैक दे रहा है। मतलब एक बहुत बड़े लंबे प्रोसेस के थ्रू आपको पहले गुजरना पड़ेगा, उसके बाद जाके कहीं आपको रेवेन्यू जनरेट होना शुरू होगा। इस पूरे ब्रांड बिल्डिंग के प्रोसेस में दोस्तों पैसा भी ऑब्वियसली आपका बहुत लगेगा, क्योंकि आपका सॉफ्टवेयर एकदम आते ही लोग यूज़ करना तो शुरू करेंगे नहीं। पहले आपको अवेयरनेस क्रिएट करनी पड़ेगी, अपने सॉफ्टवेयर के बारे में बताना पड़ेगा, प्रमोट करना पड़ेगा उसे, छोटे मोटे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को पकड़ना पड़ेगा, उनसे प्रमोशन करवाना पड़ेगा। बहुत सारे तरीके होते हैं एक सॉफ्टवेयर को बना के उसे प्रमोट करने के। उसके बाद जब जाके आपके पास कुछ पेड यूजर्स आने शुरू होंगे, तब कहीं जाके आपका रेवेन्यू जो है वो जनरेट होना शुरू होगा। देखा जाए तो दोस्तों मोटा माटा बस एक यही सबसे बड़ा नुकसान है एक product based company में कि उसमें आपको एक प्रोडक्ट डेवलप करने के बाद काफ़ी तपस्या करनी पड़ेगी कि वो मार्केट में जाके परफॉर्म करे, उसे लोग यूज़ करें, उसको फ्री में देना पड़ेगा। मतलब एक बहुत बड़ा प्रोसेस है उसको प्रमोट करने का और उसे एक ब्रांड की तरह पूरे मार्केट के सामने पेश करने का। ऑब्वियसली आपको एक छोटी मोटी टीम तो चाहिए होगी पूरे प्रोजेक्ट को, पूरी आपकी कंपनी को मैनेज करने के लिए। लेकिन दोस्तों जो एक रेवेन्यू, एक स्केल अप, जो एक जे कर्व, जो विवेक बिंद्रा जी कहते हैं ना कि जे कर्व जो बिजनेस में बनता है, वो एक product based company में ही बन सकता है। वो service based company में बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अगर स्केलेबिलिटी की बात करूं मैं तो product based company को जितनी ज़्यादा जल्दी स्केल करना, मतलब अपने बिजनेस को जितना ज़्यादा जल्दी एक्सपैंड करना आसान है, वो service based company में तो कभी पॉसिबल है ही नहीं। दोस्तों आपको इन दोनों में से कौन सा तरीका चूज करना है ये तो आप पे ही डिपेंड करता है। दोनों के प्रोज एंड Cons मैंने आपको समझा दिए हैं, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर आप मुझसे मेरी राय पूछें, मैं अपना कंक्लूजन देना चाहूं तो मैं यही कहूंगा दोस्तों कि एक product based company सेटअप करना ही स्मार्ट तरीका है एक software company को रन करने का। मैंने जितने तरह के बिजनेस किए हैं अपने इन दस, अपने इस <coughs> दस साल के करियर में, मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि एक product based company को जितनी जल्दी आप स्केल अप कर सकते हैं, एक service based company को आप कभी कर ही नहीं सकते। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कोई बल्क एसएमएस भेजने का कोई सॉफ्टवेयर बना लेते हैं या फिर कोई कंपनी जो ऑलरेडी ये काम कर रही है उसके फ्रेंचाइजी ले लेते हैं, तो आपको बस कस्टमर्स ढूंढने हैं जो आपकी आपका सॉफ्टवेयर यूज़ करे, आपसे रिचार्ज करवाए और पैसे दे, बात खत्म। Service based company में जब तक आप अपने client के रिक्वायरमेंट को पूरी तरीके से सेटिस्फाई नहीं कर देते तब तक client आपको पैसे देता ही नहीं है। खासकर यहाँ हिंदुस्तान में service based business करना आपको भी पता है बहुत मुश्किल है। Service based company में दोस्तों client को सेटिस्फाई करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, और जब तक client सेटिस्फाई नहीं हो जाएगा वो आपको आपके पैसे नहीं देगा, और आपके पैसे जब तक आपको नहीं मिलेंगे तब तक आपकी कंपनी का जो रेवेन्यू है वो इंक्रीज नहीं होगा, और जब तक कंपनी का रेवेन्यू ही नहीं बढ़ेगा तो आपका बिजनेस बिजनेस थोड़ी कहलाएगा, वो तो समाज सेवा कहलाई जाएगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अगर आप ऑलरेडी कोई बिजनेस कर रहे हैं, वो service based है, product based, आपको अब तो समझ में आ ही गया होगा। अपना एक्सपीरियंस कमेंट्स में मेरे साथ शेयर करें। कोई और सवाल है, आप चाहते हैं किसी और टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो मुझे ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and keep learning.